हेलो मेरे क्रांतिकारी बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग लेकर आए हैं वन शॉट चैप्टर का नाम है Chemical Equation और Reaction। इसमें हम देखने वाले हैं कि दुनिया का सबसे तेज रिएक्शन कौन सा होता है, दुनिया का सबसे तेज रिएक्शन कौन सा होता है। उसके अलावा हम देखेंगे टाइप्स ऑफ रिएक्शन, कुछ ट्रिक्स देखेंगे, कॉन्सेप्ट देखेंगे और बहुत सारी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और नोट्स बनाते रहिएगा। बहुत शॉर्ट में मैं करवाऊंगा, पूरा चैप्टर करवाऊंगा, कोई भी अलग से चीज आप लोगों को नहीं करनी पड़ेगी, ना कोई अलग से वीडियो देखनी पड़ेगी, इसी में सारी चीज आ जाएंगी। लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि फॉर्मूला ऑफ ए कंपाउंड, किसी भी चीज का फॉर्मूला कैसे बनाते हैं। तो शुरू करते हैं सबसे पहले, और आता है हमारे पास सबसे पहले कि हमारे पास रिएक्शन किसे कहते हैं। तो रिएक्शन अगर हम वर्ड का मीनिंग देखें तो प्रतिक्रिया को बोलते हैं। हिंदी में हम अगर इसको डिफाइन करें तो कहते हैं कि आपका रिएक्शन क्या है, इस बात पे आपका क्या रिएक्शन है, तो हम अपना आंसर देते हैं तो उसको रिएक्शन बोलते हैं। लेकिन केमिस्ट्री की लैंग्वेज में वो प्रोसेस जिसमें दो या दो से ज्यादा मॉलिक्यूल्स इंटरेक्ट होते हैं, मिलते हैं एक प्रोडक्ट बनाने के लिए। अब जरा समझिए कि अगर कोई भी सिंगल पार्टिकल होता है तो इसको हम बोलते हैं एटम। अगर सिंगल पार्टिकल होगा तो उसको बोला जाएगा एटम, और अगर ये मिल जाता है तब इसको बोलते हैं मॉलिक्यूल। तो ये हमारा एटम है, सिंगल पार्टिकल, और जब ये दो मिल जाते हैं तब इसको मॉलिक्यूल बोला जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर हमने ए और बी को मिक्स किया तो ये रिएक्टेंट है, और जो यहां चीज मिली हमें वो है हमारा प्रोडक्ट। ठीक है, तो प्रोडक्ट मिलता है हमें रिएक्टेंट से। कभी-कभी हमें यहां एक सब्सटेंस डालना पड़ता है, उसको हम कैटलिस्ट बोलते हैं। कैटलिस्ट वो सब्सटेंस होता है जो कि किसी भी रिएक्शन को हल्का या तेज कर सकता है। याद रखिएगा, बहुत सारी किताबों में सिर्फ तेज लिखा है, लेकिन कैटलिस्ट दो तरीके का होता है, उसको तेज भी कर सकता है रिएक्शन को और हल्का भी करता है। आगे बढ़ते हैं और टाइप्स ऑफ रिएक्शन देखते हैं। वो रिएक्शन जिसमें केमिकल रिएक्शंस होते हैं उनको हम केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। जिसमें कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं होगा उसको बोल दिया जाएगा फिजिकल। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं जरा फिजिकल का। तो cutting of paper, cutting of paper, अगर हम कटिंग ऑफ पेपर कर रहे हैं तो इसको बोल दिया जाएगा फिजिकल कटिंग ऑफ पेपर, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं हुआ। ब्रेकिंग ऑफ ग्लास, ये सब हो जाएंगे हमारे पास फिजिकल। केमिकल चेंजेस में अगर हम कोल को जलाते हैं, पेट्रोल को जलाते हैं, वुड को जलाते हैं, तो सारे केमिकल रिएक्शन हो जाएंगे। कर्ड बनना, दही बनना मतलब, तो ये सारे हमारे केमिकल रिएक्शंस होते हैं। अगर हमसे पूछा जाए कि क्या कोई ऐसा भी रिएक्शन है जो कि केमिकल और फिजिकल दोनों है, तो याद रखिएगा burning of candle, burning of candle Burning of candle physical और केमिकल दोनों है। अभी मैंने आप लोगों से बोला था कि मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया का सबसे तेज रिएक्शन कौन सा है, तो याद रखिएगा फास्टेस्ट रिएक्शन कौन सा होता है। फास्टेस्ट रिएक्शन होता है जब H2O proton देता है और H3O बनाता है। इस H3O को बोलते हैं हम हाइड्रोनियम। तो ये फास्टेस्ट रिएक्शन है। इसके अलावा फास्टेस्ट रिएक्शन जितने भी आयोनिक रिएक्शंस होते हैं वो फास्टेस्ट रिएक्शन होते हैं। Burning of petrol in car या व्हीकल, ये भी फास्टेस्ट रिएक्शंस में आता है, आप लोग याद रखिएगा। आयोनिक रिएक्शंस कहते हैं उन रिएक्शंस को जो कि दो अपोजिट चार्जेस के बीच में होते हैं, मतलब पॉजिटिव और निगेटिव के बीच में होंगे तब उसको हम बोल देते हैं आयोनिक रिएक्शंस। ठीक है, तो अब जरा देखते हैं केमिकल बॉन्डिंग, केमिकल रिएक्शन हमारे पास कितने तरीके का होता है। तो सबसे पहला होता है कॉम्बिनेशन, दूसरा होता है डिकम्पोजिशन, तीसरा डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट और रिडॉक्स रिएक्शन। अगर हम कुछ एक्स्ट्रा चीजें पढ़ना चाहें तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन मैं आप लोगों को बताऊंगा किसे कहते हैं, इसके एग्जांपल्स भी देखेंगे और कौन सा प्रेसिपिटेट किस कलर का होता है ये भी हम लोग लास्ट में देखेंगे। उसके बाद आता है हमारे पास न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन और लास्ट में हम देखते हैं एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक। इसका मैं एग्जाम्पल बताऊंगा आप लोगों को, ज्यादातर लोग कंफ्यूज रहते हैं जब वो इक्वेशन आती है। वैसे तो ये बहुत आसान है, सब लोगों को पता होगा, लेकिन जब हम एग्जाम्पल देखते हैं तो ज्यादातर लोग गलत कर देते हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं combination reaction in which two or more.